नमस्कार दोस्तों, मीडिया मेरी न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रतीक और मेरे चैनल का नाम है बेस्ट स्पीकर। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास बहुत जल्दी पहुंच सके। तो फिर दोस्तों, आज के वीडियो में का टॉपिक का नाम है कि ब्लॉगिंग वर्सेस यूट्यूब में से कौन सा आप प्रेफर करोगे करियर ऑप्शन के लिए या लॉन्ग टर्म ऑप्शन के लिए या मनी अर्न करने के लिए आप कौन सा ऑप्शन आप प्रेफर कर सकते हो, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो फिर चलिए शुरू करते हैं हमारे इस टॉपिक को। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको उसमें जो पॉइंट्स आउट होने वाले हैं, मतलब एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस सब आपको पता चल जाएंगे। तो फिर ब्लॉगिंग या यूट्यूब कौन सा आप प्रेफर कर सकते हो? बहुत से लोग दोनों भी प्रेफर करते हैं, कुछ लोग यूट्यूब प्रेफर करते हैं तो कुछ लोग ब्लॉगिंग प्रेफर करते हैं। तो ये सब सबके ऊपर है कि कौन सा प्रेफर करना है। मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा, पर किसी के अगर किसी को यूट्यूब अच्छा लगता है, किसी को ब्लॉगिंग अच्छा लगता है तो फिर उनके ऊपर है। पर मेरा व्यू है कि आप हम अब देख देखते हैं कि ब्लॉगिंग में कौन से कौन से एडवांटेजेस रहते हैं, यूट्यूब में कौन से एडवांटेज रहते हैं, फिर देखते हैं कि ब्लॉगिंग में कौन से डिसएडवांटेज रहते हैं, यूट्यूब में कौन से डिसएडवांटेज रहते हैं। तो फिर ब्लॉगिंग करना है तो आपके पास एक अच्छा खासा राइटिंग स्किल होना चाहिए, आपको अच्छी तरह लिखना लिखना आना चाहिए, यूनिक कंटेंट होना चाहिए। वो अगर आप किसी का कॉपी पेस्ट करते हो तो उसके ऊपर आपको ज़्यादा टाइम तक रैंकिंग नहीं मिल सकती। तो ब्लॉगिंग में ये फर्स्ट रूल है कि आपको एक अच्छा खासा कंटेंट लिखना आना चाहिए, आपको वेबसाइट बनानी आनी चाहिए। वो मोस्ट ऑफली आपको वो सब ट्यूटोरियल्स देख के आप इजीली कर ही पाओगे कि डोमेन बाय करना है, होस्टिंग बाय करनी है, एसएसएल बाय करना है, सब ये बाय करने के बाद इसको कनेक्ट करना है और वर्डप्रेस प्लगइन्स इंस्टॉल करके वहाँ पे आप अपना आर्टिकल्स लिखना शुरू कर सकते हो। तो स्टार्टअप थोड़ा रहता है, इजी रहता है आपको। फिर कंटेंट डालना होता है, फिर उसका on page SEO, off page SEO करना पड़ता है, फिर रैंकिंग के लिए थोड़ा वेट करना पड़ता है क्योंकि जो नेचुरल रैंकिंग रहती है वो कुछ टाइम लेती है, कुछ वीक्स लेती है, कुछ मंथ्स ले सकती है। आ, बहुत से जो इनपेशेंस लोग हैं वो कभी-कभी ब्लैक हैट एसईओ भी यूज़ करते हैं, उससे उनको रैंकिंग ज़रूर मिल जाती है, मोस्ट ऑफ टाइम मिल भी जाती है या कभी मिलती भी नहीं। पर जिनको मिलती है वो जो रैंकिंग रहती है वो ज़्यादा देर तक टिकती नहीं गूगल पे, उसको गूगल हटा देता है कुछ अपडेट्स के बाद। तो फिर इसलिए आपको अच्छा खासा कंटेंट और उसका एसईओ भी अच्छा करना चाहिए, तो ये आपकी जो वेबसाइट है वो वहाँ पे गूगल पे रैंक हो सके लॉन्ग टर्म के लिए और उससे आप अच्छा अर्न कर सकते हो। तो ब्लॉगिंग से आप पैसा कितना कमा सकते हो, तो वो ट्रैफिक कहाँ से है, कौन सी कंट्री से है, उसके ऊपर डिपेंड करता है, कौन सा एड नेटवर्क आप यूज़ करते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। बहुत सारे एड नेटवर्क है, मोस्ट ऑफ लोग तो पहले एडसेंस को ही प्रेफर करते हैं क्योंकि वो सबसे बढ़िया एड नेटवर्क है, कल एडसेंस बढ़िया एड नेटवर्क है, तो वो सब लोग उसी को प्रेफर करते हैं। तो फिर उसके भी बहुत सारे अल्टरनेटिव है, मीडिया डॉट नेट है, एड्सटेरा है, एड्स कैश है। मैंने उसके भी रिव्यूज़ मेरी पिछले वीडियोस में दे दिए हैं, आप वो चेक कर सकते हैं कि उनका सी पी एम वगैरह कितना रहता है। तो फिर वो टीयर वन कंट्री से अगर आपके ऊपर ट्रैफिक हो तो आपका आर पी एम या सी पी सी, वो सी पी एम जो रहता है वो बहुत अच्छा रहता है। तो आप आ, अगर आपकी वेबसाइट पे सम मिलियंस या one K two K something like traffic है तो आप अच्छा खासा अर्न भी कर सकते हो। आपकी अगर अर्निंग पर मंथ हंड्रेड USD है तो आप उस ब्लॉग को अच्छे खासे प्राइस पे आप बेच भी सकते हो। तो ये आप ब्लॉगिंग से कर सकते हो। तो फिर यूट्यूब के कौन से कौन से एडवांटेज रहते हैं, तो यूट्यूब पे आप आ, आपकी जो वीडियोस है कोई किसी भी टाइप के हो, आपका जिस चीज़ में इंटरेस्ट हो उस चीज़ में आप बना सकते हो। अगर आपको टेक टेक्नोलॉजी में डालने हैं या कुछ रेसिपीज डालनी है, अप्लायंसेस के बारे में डालना है, अनबॉक्सिंग में डालना है या व्लॉग अपना खुद का चालू करना है, तो उसके बारे में आपको जो टाइप रहता है उसमें आपका वीडियोज़ अपलोड कर सकते हो। उसके जो वीडियोज़ अपलोडिंग या क्रिएट चैनल, उसका जो बेसिक एस ई ओज़ रहते हैं वीडियोज़ के, वो सब इजी टाइप में रहते हैं। आप वो मेरी वीडियोज़ देख के भी सीख सकते हो कि कौन से कौन से आइडियाज़ आप प्रेफर कर सकते हो, कौन से कौन से अच्छे खासे आइडियाज़ है जहाँ पे कंपटीशन भी कम है और आपको वॉल्यूम भी ज़्यादा मिल रहा है, व्यूज़ भी ज़्यादा मिलेंगे। ऐसे मैंने बहुत सारे वीडियोज़ भी डाले हैं यूट्यूब के, जो वीडियोज़ के एस ई ओ कैसे करें उसके बारे में मैंने बहुत बार बताया है, तो आप वहाँ वहाँ से भी प्रेफर कर सकते हो। तो यूट्यूब में आपको अपनी वीडियोस पे व्यूज़ लाने रहते हैं, उसको मोनेटाइजेशन करना रहता है और आपकी अर्निंग अच्छी खासी चालू हो जाती है। तो आपको वीडियोस में कौन से कौन से स्किल रहते हैं, जो नीच रहते हैं उसके बारे में बहुत सी अच्छी खासी जानकारी होनी चाहिए। कुछ एडिटिंग में थोड़े बेसिक एडवांस लेवल के स्किल्स होने चाहिए। अगर आपकी वीडियोस ग्राफिक डिज़ाइन से रिलेटेड हो तो आपको एडिटिंग में अच्छे खासे स्किल्स आने चाहिए, तो ही अच्छा कुछ हो सकता है। हाँ, तो ये सब आ, आपकी अगर वीडियोस पे अच्छे खासे व्यूज़ आ रहे हो, टीयर वन कंट्री से, यूएस है, यूके ऐसे कंट्री से आ रहे हो, तो आपका आरपीएम भी बहुत अच्छा खासा रहता है। तो आप अच्छे खासे भी अर्न कर सकते हो। थाउजेंड डॉलर्स में आप इजीली अर्न कर सकते हो अगर आपकी वीडियोस पे मिलियंस ऑफ व्यूज़ आते हैं। ये सब स्टार्टिंग में पॉसिबल नहीं रहता, उसके लिए आपको पेशेंस होना बहुत ज़रूरी रहता है। पेशेंस मस्ट है उसके लिए, क्योंकि किसी भी यूट्यूबर को पहले दिन मिलियंस, हंड्रेड के, टू हंड्रेड के ऐसे व्यूज़ कभी नहीं आते। वो हार्डवर्क करते हैं बेसिक टू एडवांस तक, आ, वैसे उनको अच्छा खासा अर्निंग मिल जाता है। तो फिर इन दोनों के जो डिसएडवांटेज है वो क्या है? ब्लॉगिंग में बहुत सारे लोग अगर एड्स प्लेस करते हैं, नहीं तो कुछ एफिलिएट मार्केटिंग में टारगेट करते हैं। तो मोस्ट ऑफ लोगों का एफिलिएट मार्केटिंग का जो रहता है वो रहता है कि अमेज़ोन में ट्राई करें। तो फिर उसमें जो एक डिसएडवांटेज कुछ मंथ पहले ही रिलीज़ हुआ कि कमीशन रेट बहुत सारे कम कर दिए। तो आ, तो बहुत सारे ब्लॉगर्स का जो ये एफिलेटर्स का बहुत सारा नुकसान हुआ, वो एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज हो गया। उसके बाद बहुत सारे एफिलेट्स ने उनके साइट्स भी सेल करने के लिए स्टार्ट कर दिए, क्योंकि बहुत सारी रेट्स डाउन हुए इसलिए। और दूसरा जो बात है वो मेन बात है कि गूगल अपडेट्स, गूगल अपने अपडेट्स मंथली या वीकली कैसे रिलीज़ करती रहती है, और डेलीज भी बहुत सारे माइनर अपडेट्स रहते हैं, पर वो ज़्यादातर हाँ अनाउंसमेंट नहीं करते, पर वो उनके जो अपडेट्स रहते हैं वो डेली भी होते रहते हैं। और जो मेजर अपडेट्स आते हैं उनसे आपकी रैंकिंग भी बहुत टाइम डिक्रीज़ भी हो जाती है, कभी-कभी इंक्रीज़ हो जाती है, कभी-कभी हाई अथॉरिटी साइट्स को प्रॉफिट मिलता है, कभी लो अथॉरिटी साइट्स, वो सब डिपेंड करता है। इसलिए वो एक भी डिसएडवांटेज हो सकता है आपके लिए अगर आप अच्छे से वर्क नहीं करते या आपके साइट्स न्यू हैं, बहुत सारे वो वो फैक्टर्स रहते हैं उनके ऊपर ये डिपेंड रहता है। तो फिर ये भी एक डिसएडवांटेज है। और यूट्यूब का क्या रहता है कि यूट्यूब के लिए जो पहले नहीं थी वो पॉलिसी, अब उन्होंने कुछ साल पहले रिलीज़ कर दी कि वन के सब्सक्राइबर्स उसके लिए मस्ट है आपका चैनल मोनेटाइज करने के लिए। और दूसरी बात है कि वॉच हॉर्स जो है वो फोर थाउजेंड होने चाहिए। तो उसके लिए आपको कुछ मंथ्स भी लग सकते हैं, कुछ वीक्स भी लग सकते हैं या कुछ ईयर्स भी लग सकते हैं वो दोनों का रिक्वायरमेंट के लिए एलिजिबल होने के लिए, तो ही आप अपनी जो चैनल है वो उसको मोनेटाइज कर पाओगे और अर्निंग अर्निंग स्टार्ट कर पाओगे। तो ये दोनों के जो डिसएडवांटेज और एडवांटेजेस मैंने बता दीजिए दिए हैं। तो फिर आप कौन से प्रेफर करें वो आपके ऊपर है, किसमें आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है वो आप प्रेफर कर सकते हो, कोई भी नीच जिसमें आप लॉन्ग टर्म के लिए वर्क कर सकते हो। क्योंकि शॉर्ट टर्म के लिए आप वर्क करोगे या प्रॉफिटेबल नीच और उस नीच प्रेफर करते करते आप अगर आपका इंटरेस्ट नहीं हो तो भी आप प्रेफर करोगे तो कुछ मंथ्स या कुछ वीक्स तक आप कर पाओगे, अपना नॉलेज उसमें दे पाओगे। पर आगे जाके आपको दिक्कत आएगी कि क्या मैं कंटेंट क्या डालूँ। तो फिर आप ऐसा नीच या कैटेगरी प्रेफर कीजिए जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, जिसमें आप बहुत टाइम तक वर्क कर सकते हो। तो ऐसे ही ऐसे ही आप नीच सिलेक्ट कीजिए। और ब्लॉगिंग एंड यूट्यूब दोनों भी एक साथ आप यूज़ कर सकते हो, दोनों भी प्रेफर कर सकते हो एट ए टाइम करियर के लिए। पर आपको बहुत सारा हार्डवर्क करना पड़ेगा क्योंकि ब्लॉगिंग पे वेबसाइट्स पे ब्लॉग आपको डेली स्टार्ट में डालने ही पड़ते हैं, मोस्ट ऑफ टाइम्स डेली या वीकली दो तीन तो डालने ही पड़ते हैं। तो आपको हाँ उसमें हार्डवर्क करना ही पड़ेगा। और यूट्यूब में भी वीडियोज़ आपको डालने ही पड़ेंगे। आपको यूट्यूब आपका चैनल कैसा ग्रो करना है उसके भी बारे में मैंने हेल्प कुछ वीडियोस डाले हैं, वो आप रेफ़र कर सकते हो इसके लिए। तो फिर धन्यवाद दोस्तों मेरी वीडियो को पूरा देखने के लिए। प्लीज़ लाइक कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई कर दूंगा। Thank you very much. मिलते हैं न्यू वीडियो में एक अच्छे खासे न्यू टॉपिक के साथ।